सेलफेर सोसाइटी के और से डॉक्टर भीम्राव मेटकर के 130 वी जैनते पर सम्हारों का आयजन क्या गया है मंत्री भजनलाल जाटव संबोतित कर रहे हैं क्या कुछ कह रहे हैं जरा सुनते परंकोंडेर का जैनती का जो राश्य पर रहे हैं इसे बड़ा पर कोई राजस्तान क्या हिंदुस्तान में कोई हो ली सकता क्योंकि आज जिस सक्षियत की वज़े से आज से 73 साल पहले जब आज़ादी भारत गुलाम था भारत गुलाम की जब्रेंस मत गुद्रा हुआ था और हमारे महापुट्थों ने मातमा गांदी पंडे जबाला नहरू तैटोपे मंगल पांडे लालालाज पत्राय और बाब यदि हिंदुस्तान आजाद होता तो भारत तुम्हाँ संधान नहीं लिखा और भारत का संधान आज नहीं होती तो बाबसाफी अ की सरकारित ही उन्होंने बाबसाफ को लिवेदन किया कि आप लोग संधान बना सकते हैं तबी जाके आज इतना विशाव शम्धान इतना बड़ा लोगतंत इतना बड़ी देमोगर्थी जो उसमें सम्धान के तहर आज गरीब और अमीर के बीच में जो खाई पार्टी गई है और यदिये जो बाबा साथ भीवराव अमीर करजी ने एक बोर्ट की ताकत दी उसी के बीच गरीब और अमीर की खाई को पूरा करने का काम उस लोगतंत इतना किया जाता है बुलिटिन में फिलाल के लिए इतना है और खबरों के लिए बने रहे फॉसर इंडिया के साथ नमस्कार